नमस्कार, आप सभी का मेरे चैनल Swats Passion पे वेलकम है। आज मैं जिस टॉपिक्स को लेके आई हूँ वो है Awareness context. मेरे ख्याल से इसको बहुत ही कम लोगों ने पढ़ा होगा Awareness context को। मैं इसे आ, समझाना चाहती हूँ आप लोगों को, और साथ में आ, मैं कुछ इधर बेसिक चीज़ों को बताऊंगी। जैसे बहुत कंफ्यूजन होता है कि tradition और culture में क्या डिफरेंस है, कस्टम्स और मोर्स क्या हैं, culture और कस्टम्स में क्या डिफरेंस है, ये छोटी-छोटी चीजें। तो आज के वीडियो में Awareness context प्लस tradition और culture के बारे में मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करूंगी। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पर शुरू करते हैं। और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। Awareness context, इसको हिंदी में कहते हैं जागरूकता के प्रसंग। अब ये क्या है? इस कंसेप्ट को दो ग्रेट सोशियोलॉजिस्ट ने दिया। एक है बार्ने ग्लेसर और दूसरे हैं एंसेल्म स्ट्रॉस। ठीक है, Barney Glaser and Anselm Strauss, इसको हम शॉर्ट में बोलते हैं ग्लेसर एंड स्ट्रॉस ने। तो कभी आपके नेट के, आजकल ना नेट के एग्जाम में बहुत ऐसे ही ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसलिए मैंने ये टॉपिक लाया कि आ, हो सकता है आपसे ये पूछ ही दिया जाए कि ये Awareness context को किसने दिया। तो ग्लेसर और स्ट्रॉस ने दिया है। ग्लेसर जो है वो basically he was American sociologist and founder of grounded theory methodology. आपने ग्राउंडेड थ्योरी के बारे में पढ़ा है, आ, तो ग्राउंडेड थ्योरी के वन ऑफ द फाउंडर ये भी थे ग्लेसर। और इसी तरह से एंसेल्म स्ट्रॉस भी अमेरिकन सोशियोलॉजिस्ट हैं और इनको हम मेडिकल sociology में ज़्यादा देखते हैं। और साथ में इन्होंने भी ग्राउंडेड थ्योरी के एक डेवलपर के रूप में काम किया था। तो इस तरह से भी हम जानते हैं ग्लेसर और स्ट्रॉस को। और दोनों के ही एक बहुत नोटेबल वर्क आया Awareness of dying. ठीक है, इसी से ये निकला awareness context. Awareness of dying एक करके बुक आती है 1965 में, जिसके मेन ऑथर हैं बार, बार्ने ग्लेसर और को ऑथर के रूप में एंसेल्म स्ट्रॉस ने काम किया। तो इन दोनों ने ही ये दो बुक लिखी, awareness of dying and the discovery of grounded theory. तो 1965 में आया Awareness of dying, इसी से Awareness context आता है। और 1967 में ग्राउंडेड थ्योरी आता है, जिसमें हम ग्राउंडेड थ्योरी के बारे में बात करते हैं। It refers to the varying level of knowledge or suspicious that both patients and medical staff poses about the health status of the patient. अब देखिए ये किस तरह से है, ये Awareness context कौन सी स्टडी करके आया बेसिकली। तो ये दोनों ही मेडिकल sociology के ही रहे हैं। तो इन्होंने एक स्टडी की हॉस्पिटल्स पे, ठीक है, हॉस्पिटल्स पे स्टडी की, आगे मैं आपको ये बताऊं, बताई हूँ। और इन दोनों ने एक कंक्लूजन दिया कि किस तरह से डाइंग प्रोसेस के बारे में, जैसे जैसे मृत्यु हो रही है उसके बारे में पेशेंट्स को क्या पता है और उसके जो रिलेटिव्स हैं उसको क्या पता है, या जो, अ, हॉस्पिटल्स के जो स्टाफ है उसको कैसे क्या पता है, इसके बारे में उन्होंने स्टडी की। ग्लेसर एंड स्ट्रॉस 1965 में studied the process of dying in 6 hospitals in the San Francisco, uh, Bay Area of the United State. It, आपको मैंने पहले ही बताया कि ये अमेरिकन सोशियोलॉजिस्ट थे, तो इन्होंने, अ, सैन फ्रांसिस्को बे के 6 हॉस्पिटल्स पे अध्ययन किया और वहाँ पर प्रोसेस ऑफ डाइंग पता किया कि मृत्यु का जो तरीका है, उसकी प्रक्रिया है, उस पे स्टडी की। They became intrigued that people were unaware that they were dying more often than not. अब इनका ये जानने का मन था कि अगर व्यक्ति मर रहा है, ठीक है, हॉस्पिटल में है और अगर वो मृत्यु की प्रक्रिया में है तो क्या उसे पता है या नहीं पता है, ठीक है। इस तरह का इन्होंने, देखिए स्टडी करने वाले लोग भी क्या-क्या कर देते हैं। In contrast, family members and hospital staffs were more likely to be aware of what was happening. क्या जो खुद पेशेंट है वो ज़्यादा अवेयर है कि नहीं अवेयर है, उसके रिलेटिव्स और स्टाफ्स ज़्यादा अवेयर है, इस तर-, तरह की स्टडी इन्होंने की। आ, उसी को मैंने हिंदी में लिखा है। And they identified 4 main type of awareness context. तो जब भी मैं, मैं बहुत डिटेल में इस Awareness context को नहीं बता रही हूँ, बस इतना ही बताई हूँ कि Awareness context है क्या, इसको कितने, किसने प्रपोज किया, ये थ्योरी किसने दी, उन्होंने कि-, अ, कितने हॉस्पिटल्स पे स्टडी की, और उन लोगों ने 4 तरीके के Awareness context बताए, ठीक है। पहला बताया क्लोज्ड अवेयरनेस, दूसरा बताया सस्पेक्टेड अवेयरनेस, थर्ड बताया mutual pretence awareness and fourth बताया ओपन अवेयरनेस, ठीक है। अब है क्या ये चीजें, मैं फिर बताती हूँ। क्लोज्ड अवेयरनेस बताया उन्होंने, एस, ये ऐसा अवेयरनेस जिसमें पेशेंट्स को तो बिल्कुल नहीं पता है, इसलिए मैंने क्रॉस किया है, देखिए यहाँ पर क्रॉस किया है कि पेशेंट को बिल्कुल नहीं पता है कि वो डाइंग प्रोसेस में है, उसके रिलेटिव्स को पता है, but there is no conversation between them. देखिए यहाँ मैंने जो थर्ड बनाया इस जगह पे वो कन्वर्सेशन का है, मतलब दोनों में इस मुद्दे को लेकर के बातचीत नहीं है, दोनों मतलब पेशेंट और रिलेटिव्स में, तो no conversation between them. Second जो टाइप होता है इन्होंने बताया सस्पेक्टेड अवेयरनेस। ये क्या, इसमें पेशेंट्स को लिटिल सस्पेक्ट है, मतलब पेशेंट को कुछ तो ऐसा लग रहा है कि something is wrong with me, suspicion वाली बात है, ठीक है। वो ये नहीं पता है कि I am in the process of dying, ये नहीं पता, बट उसको कुछ सस्पेक्शन तो हो ही चुका है कि कुछ तो गड़बड़ चल रही है मेरे साथ। रिलेटिव्स को पूरी तरह से पता है, देखिए ये टिक लगा, बट फिर भी दोनों के बीच में कोई कॉन्वर्सेशन नहीं होता है। तीसरे तरह के ऐसे मरीज हैं जिसमें म्यूचुअल प्रीटेंस अवेयरनेस है, मतलब पेशेंट को पता है कि मैं इस प्रक्रिया में आ गया हूँ, रिलेटिव्स को भी पता है, but no talks openly, but उनके बीच में कोई भी बातें नहीं हो रही हैं, ठीक है, मतलब सब जान रहे हैं एक दूसरे को पर फिर भी बयां नहीं कर रहे हैं। और चौथा है ओपन अवेयरनेस। ओपन से आप समझ में आ रहा है, ओपन अवेयरनेस मतलब कि पेशेंट को पता है कि भाई मेरे साथ ऐसी चीजें चल रही हैं, रिलेटिव्स को भी पता है और दोनों के बीच में खुल के इंटरेक्शन भी हो रहा है। तो इस Awareness context में इतना ही बता रही हूँ, यहाँ पर एग्जाम लायक मैं चीजें बता रही हूँ कि ये Awareness context है। तो sociology में आप इन चीजों को भी पढ़ते हैं। Sociology में लोग सोचते हैं कि सिर्फ परिवार, विवाह, नातेदारी, ये वो, sociology में ये सब भी चीजें हो रही हैं और रिसेंट के भाई ये सब कॉन्ट्रीब्यूशंस हैं तो हमें ये भी जानना चाहिए। तो मैंने ये सोर्स ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी से ही लिया है। आगे अब मैं आपको यहाँ इस वीडियो में बताऊंगी tradition और culture के बीच में बहुत कंफ्यूजन होता है और मैक्सिमम इंटरव्यूज में ना पूछ दिए जाते हैं, बताइए tradition क्या है, culture क्या है, दोनों में Difference क्या है, मॉर्स क्या है, इथिक्स क्या है, कस्टम्स क्या है, वैल्यूज क्या है। ओ माय गॉड, इसी पे तो हम कंफ्यूज हो जाते हैं, बुरी तरह से कंफ्यूज हो जाते हैं। तो इधर बीच इसलिए मैं उन छोटे-छोटे कंसेप्ट्स पे ज़्यादा काम कर रही हूँ। जब आप फंसे ना एग्जाम में भी कभी-कभी क्या होता है ना, पूरा पूरा लाइन उतार के आ जाता है, फिर आपको गेस करना है कि tradition है कि क्या है। चलिए शुरू करते हैं। Tradition क्या है, परंपरा क्या है, परंपरा, परंपरा, tradition हम हमेशा बोलते हैं, आखिर है क्या। इसमें है कि the Columbian Dictionary of Modern Literary and Cultural Criticism define tradition as passing down of element of a culture. इसमें बताया गया है कि tradition, देखिए अभी मैं सोच रही हूँ कि पहले tradition ना पढ़ा के मैं आप लोगों को पहले culture बता दूं, क्योंकि culture जो है ना वो ब्रॉड पार्ट है और फिर tradition उसका एक हिस्सा है, ठीक है। तो पहले culture समझते हैं। Culture क्या है कि culture is all that in human society which is socially rather than biologically transmitted. जब हम एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में ट्रेवल करते आ रहे हैं तो बहुत सारे बायोलॉजिकल ट्रांसमिशन भी होते हैं, ठीक है। हम आप देखते हैं ना कि कभी-कभी हूबहू बच्चा अपने पिता जैसा हो जाता है, अपने दादा जैसा हो जाता है, बहुत सारे सिमिलैरिटीज लेके आता है, तो वो तो बायोलॉजिकल ट्रांसमिशन हो गया। हम कल्चरल ट्रांसमिशन भी लेकर के आते हैं, हम जो culture है उसको भी हम सोशली ट्रांसमिट करते हैं from one generation to next generation.
टाइलर ने बहुत ही ब्यूटीफुल डेफिनेशन दिया culture का। लर्न्ड कॉम्प्लेक्स ऑफ नॉलेज, मतलब हमारा सीखा हुआ जो ज्ञान है, और वो तो कॉम्प्लेक्स है ना, जटिल है, हम क्या क्या नहीं सीख लेते हैं। Learned complex of knowledge, belief, art, morals, law and customs, ये सारी ज्ञान जो हम सीखे हुए हैं, हमारा विश्वास, हमारी कलाएँ, हमारी नैतिकता, हमारा जो लॉ है, हमारे जो कस्टम्स हैं, ये और जो एक पीढ़ी के सदस्य दूसरी पीढ़ी को हस्तांतरित करते हैं, ये from one generation to next generation होता है। क्रोबर और क्लुखान ने संस्कृति के लगभग 300 परिभाषाओं की सूची प्रस्तुत की है। ये भी याद रखिएगा, फैक्चुअल क्वेश्चन में आ सकता है कि किसने संस्कृति की लगभग 300 परिभाषाओं की सूची प्रस्तुत की, तो क्लकहॉर्न ने। संस्कृति हमारे रहन सहन तथा सोचने समझने की शैली में, हमारे प्रतिदिन की बातचीत में, कला, साहित्य, धर्म, मनोरंजन तथा आमोद प्रमोद में हमारे स्वभाव की अभिव्यक्ति है। ठीक है, हम जैसा नेचर है, आप, आप किसी के नेचर को देख के कि वो कैसे बिहेव कर रहा है, ठीक है, आप उससे भी उसके culture को पता कर सकते हैं। तो ये culture है, मतलब एक ये ब्रॉड एस्पेक्ट है culture, और उसी का एक हिस्सा tradition के रूप में हम कह सकते हैं। तो इसलिए हम लोग ले, ने लिखा कि जो एलिमेंट culture का, culture एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन पास ऑन हो रहा है, उसी में एक tradition भी पास ऑन हो रहा है। क्या है? The concept of belief, value, style and other forms of culture are pass down from one generation to next generation. Culture के बहुत सारे एलिमेंट हैं, culture के एलिमेंट हैं बिलीफ, वैल्यू, स्टाइल, ठीक है, उसी में एक एलिमेंट tradition भी है। तो culture जैसे एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन पास ऑन होता है, उसी तरह tradition भी एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन पास होता है। शील्ड्स ने एक डेफिनेशन दिया है tradition का, tradition as a handling down और it is anything which is handed down from the past to the present. Tradition includes material object, belief about all sort of things, images of person और event, practices and institution. It includes building, monuments, landscapes, sculptures, paintings, books, tools, machines. ये सारी चीजें ही tradition में आती हैं। अभी भी आपको tradition और culture अगर नहीं समझ में आए तो मैंने एक डिफरेंस क्रिएट किया है, इससे आप बहुत अच्छे से समझ जाएँगे कि culture और tradition में क्या अंतर है। Culture is the collective term to identify the ideas, customs and social behavior of a particular people or, or society. मतलब Culture एक कलेक्टिव फॉर्म है। Culture में हम वो सारी चीजें रखते हैं, बिलीफ, हमारा वैल्यू, हमारा tradition, हमारे आइडियाज, हमारे कस्टम्स, जो एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन सोशली ट्रांसमिट होते हैं। ठीक है, tradition क्या है? Traditions are the ideas and belief that are passed from one generation to another generation. बल्कि परंपरा क्या है, ये सिर्फ आइडियाज और बिलीफ्स को कैरी किया हुआ है। ठीक है, इसमें कस्टम्स, इसमें वैल्यूज, ये सारी चीजें नहीं आती। ये सारी चीज तो culture में आती है, क्योंकि culture तो एक ब्रॉड एस्पेक्ट है और culture के कई सारे एलिमेंट में एक एलिमेंट tradition है। और tradition क्या है कि हमारे जो आइडियाज और बिलीफ्स हैं, मतलब जो हमारे विश्वास प्रणाली है, उसको हम tradition से जोड़ेंगे। Culture is a vast area, traditions are the part of the culture, जो मैं बोल रही हूँ। A particular culture can be observed among a particular group of people. अगर हम ग्रुप ऑफ पीपल की बात कर रहे हैं, लोगों के समूह की बात कर रहे हैं, तो उसमें जो बिहेवियर देखा जाएगा वो culture माना जाएगा। और ये tradition जो है वो ग्रुप ऑफ पीपल नहीं है, वो फैमिली में आती है। ठीक है, हर फैमिली के अपने अपने यूनिक ट्रेडिशंस होते हैं। ये एक बहुत अच्छा डिफरेंस है। आपसे कोई culture और tradition में डिफरेंस पूछे तो आप ये बता सकते हैं कि culture जो है वो ब्रॉड एस्पेक्ट है, जिसमें बिलीफ, वैल्यू सिस्टम, हमारे कस्टम्स, हमारे मॉरल्स, हमारे आइडियाज़, ये सब शामिल होते हैं। और culture का ही एक हिस्सा tradition होता है, जिसमें हमारे आइडियाज़ और बिलीफ शामिल होते हैं, जो कि culture की तरह ही एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन ट्रांसमिट होते हैं। तो इस तरह से culture जो है वो वास्ट एरिया है और tradition जो है वो culture का एक पार्ट है। तीसरा डिफरेंस आप बता सकते हैं कि जो culture है वो एक ग्रुप ऑफ पीपल में दिखाई देता है, उसके, उससे फैमिली से कोई कनेक्शन नहीं होता है। जैसे बनारस की संस्कृति एक है, मैं काशी की रहने वाली हूँ, काशी की एक अपनी संस्कृति है, मिठाई खाना, पान खाना, अल्लड़पन, मस्त मौला रहना, ये काशी की अपनी एक संस्कृति। इसके अलावा आध्यात्म और धर्म का जो समागम है वो भी बहुत सुंदर है काशी के एक अपने परंपराओं में, एक अपनी संस्कृति में। तो ये एक ग्रुप ऑफ पीपल में दिखती है। बट tradition क्या है, वो ग्रुप ऑफ पीपल में नहीं दिखता है, वो फैमिली टू फैमिली यूनिक होता जाता है। ठीक है, culture is created by a group of people over a long period of time. Tradition can be created by individual. Culture जो है वो ग्रुप ऑफ पीपल के द्वारा बनाया जाता है और लंबे समय तक चलता है। Tradition भी यही है, लंबे समय तक चल रहा है, पर ये इंडिविजुअल्स भी क्रिएट कर सकते हैं।
और ये जो मैंने culture और tradition को समझाया और तो और जो Awareness context, ये तीन को आज मैंने समझाया, तो उसके ये सोर्सेज हैं। आज ही मैंने इसके इसे रिट्रीव्ड भी किया था। तो मेरे ख्याल से आप ये तीन टॉपिक अच्छे से समझ गए, Awareness context, culture and tradition. तो अब इसके बाद मैं कुछ और छोटे-छोटे पॉइंट्स को लेकर के जल्दी मिलूंगी। आप सभी अपना ध्यान रखिए। Till then take care, bye bye.